आप पूश्कार दोस्तों कैसे हैं कि माने कमुए पोस्ट किया था कि एक वीडियो में बना रहे हूँ तो सबसे पहला कोशन करें अंहोंने पूचा такие थी दी अनिवेशन के लिए कि मैंक है पीड дело नाम का एक किड़ियो सब्सक्राइक 3D animation के लिए ही बहुत ही शांदार software है यह एप है बिलकुल कमाल का experience देता है जिसकी बज़स है जिसको help ले करके आप 3D animation कर सकते हैं काटून बगरा बना सकते हैं तो यह एक बहुत बड़ा एप है और इसके बारे में आप Google कर सकते हैं बहुत सारे जनकारी आपको मिल जाएगी दोस्तों अगला question लेते हैं अगला question जो है वो class 8 answer 106 नाम से है इन्होंने पूछा है कि इसके साथ कितने monitor यूज कर सकते हैं तो भाई या आप teacher है तो sir आपको मैं बता दूँ तीन monitor इस्तमाल कर सकते हैं बीना कोई hub के और अगर monitor कैसे इस्तमाल करना है 4K monitor चलता है या नहीं इस पर आज ही मैं post किया हूं आप उस वीडियो को जाकर करके देखिए आई बटन में मैं link दे रहा हूं उस वीडियो में मैं बताया हूं और connect करके दिखाया हूं एक से अधीक monitor को इस Mac Mini में तो Mac Mini के साथ किस परकार से monitor इस्तमाल कर सकते हैं एक से अधीक वो सारा उस वीडि कोशन की तरब बढ़ते हैं और अगला कोशन इन ही का है यह पूछते हैं कि और इसके साथ M2 प्रो तो सही रहेगा या M1 प्रो अपने जो कोशन पूछा है बहुत अच्छा सवाल है तो इससे रिकार्डिंग बहुत सारे पोस्ट किया हूं चैनल पर आप पूरा प्लेलिस् सिर्फ लें नौन प्रो वर्जन तो उसके लिए बहुत सारे वीडियो जाकर कि आप चेक आउट किजिए कि उस वीडियो में मैं बताया हूं कि किनके किनके लिए M2 है 8GB 16GB सारा कुछ है आप जाकर कर चेक आउट किजिए सारा का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा या आई कोशन की दरब चलते हैं अगला कोशन गालिब 00D पूचे हैं इमुलेटर पर नॉर्मल गेमिंग हो जाती है क्या इसमें बिल्कुल इमुलेटर पर बहुत सारे गेमिंग हो जाती है आप जैसे यूज़ करते हैं अपने विंडोज का और अपने एंडॉइड का सारा कुछ च और क्या क्या पेड है इन्होंने बहुत अच्छा कोश्चन किया है और इसका जवाब थोड़ा सा लंबा होने वाला है क्योंकि यह जो सवाल है इसमें जो दाविंजी रिजॉल्व है ऐसे तो यह पूरी तरह से बिल्कुल फिरी सॉफ्ट्वेर है लेकिन इसके अंदर विंजी अस्टूडियो हो जाता है और एक ही साथ लेना चाहते हैं पूरा सॉफ्ट्वेर खरीजना चाहते हैं तो यह आपको उन्तीस हजार के आसपस देखने को मिल जागा इसमें सारे फीचर्स आप अनलॉक कर सकते हैं आप यूज कर सकते हैं तो मैं अभी कुछ बताने वाला हूँ जो कि आप अस्टूडियो वर्जन में इस्तमाल कर सकते हैं जो कि पेड है बिल्कुल जैसा कि मैं बताया उसमें आपको देखने को मिल जागा सपोर्ट फॉर एज डी आटे एज यह सब चीज आप स्टूडियो वर्जन में कर सकते हैं इसके साथे साथ कंट्रास एजे विच कैन वी फांड इस फूटेज चीजे जो है आप जो प्रट वर्जन इसमें इस्तमाल कर सकते हैं और बाकी जो फीरी वाले वर्जन है उसमें नौर्मल आप सब कुछ ये सारे चीज आपको देखने को मिल जाएगा जितना भी चीज आप मैं बताया नहीं खरीदना चाहते हैं तो इसका जो कैमरा आता है इसके कीवोड्स यह सब आते हैं जो उपकरन आते हैं अगर इसको खरीद लेते हैं तो उसके साथ आपको दाविंजी रिशॉल्फ जो एप्लिकेशन है यह जो सफ्ट्वेर है यह बिल्कुल फ्री आफ कॉस्ट मिल जाग सत्यम कुमार जमुई से यह पूछते हैं कि मैक मीनी M2 में अगर 1080 पिक्सल मॉनिटर एड करेंगे तो क्या उसमें 4K एडिट होगा बिल्कुल क्यों नहीं होगा इस पर मैं वीडियो बनाया हूँ 2-3 दिन पहले ही आप जाकर कि उसको चेक आउट कीजिए कैसे एडिट होत कुछ पोस्ट करते रहूंगा इसी तरह से कम्मुनिटी पोस्ट पर जो सवाल पूछना होगा आप लोग सवाल जरूर पुछेगा दोस्तों यह क्यू एंड एक सेकंड एपिशोड था इससे पहले मॉनिटर में बनाया था यह कैसा लगा अगर इंफॉर्मेटिव लगी वी हुआ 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 हुआए!